2020 के चुनाव में NDA से अलग हुए चिराग पासवान अब फिर से NDA में शामिल होने के लिए भाजपा के शीर्ष नेतृत्व के संपर्क में है। लगातार उनसे मुलाकात कर रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि 2020 में जो हम आपसे अलग हुए थे, उस समय सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार को डैमेज करने के लिए अलग हुए थे। हम आपको मजबूत बना रहे हैं बिहार में, मेरी वजह से ही आप मजबूत बन रहे हैं। और 2020 में भी आपके जितने भी विधायक जीते और नीतीश कुमार के जितने भी विधायक हारे, उसमें सिर्फ और सिर्फ योगदान मेरा है। अब भाजपा ये मानने के लिए तैयार नहीं, लेकिन फिर भी चिराग पासवान को एक मौका दिया। मोकामा और गोपालगंज के उपचुनाव में चिराग पासवान को कहा कि आप जाइए मोकामा में चुनाव प्रचार करिए, अगर हम मोकामा जीत गए तो फिर से आप NDA में शामिल हो सकते हैं और NDA में आपका कद बढ़ सकता है और आपके शर्तों अनुसार हम आपको NDA में शामिल करा लेंगे। शर्त क्या है चिराग पासवान का? तो शर्त ये है कि उनकी पार्टी जो दो टुकड़ों में बटी, एक उनके चाचा ने रख ली एक पार्टी और एक पार्टी चिराग पासवान के पास है। यानी एक तरफ राष्ट्रीय लोजपा और दूसरी तरफ लोजपा रामविलास। लोजपा रामविलास जो है वो चिराग पासवान के पास है और राष्ट्रीय लोजपा जो है वो pashupati paras के चाचा के पास है। यानी चिराग पासवान के जो चाचा है pashupati paras, उनके पास वो पार्टी है और pashupati paras की जो पार्टी है राष्ट्रीय लोजपा, वो NDA में शामिल है। और चिराग का ये कहना है कि हम NDA में आएंगे तो चाचा को साइड करना पड़ेगा। ऐसे में भाजपा ने चिराग पासवान को एक मौका दिया और कहा कि जाइए मोकामा में चुनाव प्रचार करिए, अगर हम जीत गए तो आपका कद बढ़ जाएगा और आपको NDA में आपके शर्तों अनुसार हम शामिल करा लेंगे, लेकिन अगर हार गए तो समझ जाइए कि आप कहीं के नहीं रहेंगे, आपका बिहार में कोई चलती नहीं है, आपका कोई नहीं सुनता है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या चिराग पासवान ने जो अभी किया वो सही किया या फिर बहुत बड़ी गलती कर दी। अब देखिए ना, अब चिराग पासवान ने ये ठेका तो उठा लिया है कि हम मोकामा में भाजपा को जिता देंगे, लेकिन क्या चिराग पासवान के ठेका उठाने से मोकामा में अनंत सिंह की पत्नी को हराना मुमकिन है? भाजपा को, भाजपा क्या अनंत सिंह की पत्नी को हरा पाएगी चिराग पासवान के सहारे? ऐसा तो नहीं है। चिराग पासवान एक दिन गए, चुनाव प्रचार किया, अपना जन्मदिन वहां पर मनाया और कहा कि मोकामा की जनता ने मुझे बहुत प्यार दे दिया। अब NDA का जो प्रत्याशी है, भाजपा के प्रत्याशी ललन सिंह की पत्नी सोनम देवी को प्यार देना बाकी है। अब सोनम देवी जीत जाएगी और अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी हार जाएगी। क्या एक दिन चुनाव या फिर दो दिन चुनाव प्रचार करने से गेम पलट जाएगा? क्या चिराग पासवान के मोकामा जाने से NDA का प्रत्याशी जो है वो जीत जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि सत्रह साल लगातार वहां से अनंत सिंह विधायक रहे। 2020 के आम चुनाव में उन्होंने जीत हासिल की, लेकिन आपराधिक मुकदमों की वजह से उन्हें सदस्य पद से इस्तीफा देना पड़ा और फिर से वहां से उपचुनाव हुआ। हम आपको बता दें कि ललन सिंह इसके पहले लोजपा से चुनाव लड़ चुके हैं। चिराग पासवान उस समय क्यों नहीं जिता दिए? उस समय सूरज भान सिंह क्यों नहीं जिता दिए? नहीं जिताए। लेकिन अब ऐसा लगता है कि चिराग पासवान को कि हम वहां जाएंगे और ललन सिंह को जिता देंगे। अगर ललन सिंह हार गए तो भाजपा चिराग पासवान को NDA में कतई नहीं रखेगी। अगर रखेगी भी तो अपने शर्तों अनुसार, चिराग के शर्तों अनुसार NDA में शामिल नहीं कराएगी। अगर मोकामा जीत गई NDA तो चिराग पासवान जो कहेंगे भाजपा वही मानेगी और कहेगी कि आपका कद बढ़ गया है और अब चाचा को साइड कर दीजिए। लेकिन ऐसा होगा या नहीं, ये भी देखने वाली बात होगी। क्या चिराग पासवान के मोकामा जाने से ललन सिंह की पत्नी जीतेगी, ये भी तो वक्त ही बताएगा, छः तारीख बताएगा। लेकिन लोगों का मानना यह है कि चिराग के जाने से कोई गेम नहीं बदलेगा, क्योंकि जितना चिराग डैमेज किए थे तेजस्वी उससे ज़्यादा इकट्ठा कर चुके हैं। और अनंत सिंह की पत्नी का वहां पर बोलबाला है, वहां पर अनंत सिंह का भी बोलबाला है। आप याद करिए कि अनंत सिंह जेल में रहकर चुनाव जीत गए, अभी भी जेल में है और उनकी पत्नी चुनाव लड़ रही है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या अनंत सिंह की पत्नी वहां से जीतेगी या फिर चिराग की वजह से वो हार जाएगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.